नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर राहूल सिंग होमेपेथिक फिजीशियन आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है दोस्तों अभी कुछ समय पहले मैंने मीकोसिल जो की एक औरल सिस्ट होता जो मुझे अंदर या जीब के नीचे या लोर लिप पे होता है उसके बारे में एक वीडियो बनाया था और आप लोगों के बहुत से कमेंट भी इस वीडियो पे आए और बहुत से लोगों ने अपने मीकोसिल की समस्या के बारे में कमेंट करके मुझे बताया उस वीडियो का लिंक उपर आई बिटन में दिया हुआ है वहां से आप जाक कारण है क्या इसका treatment है सब कुछ मैंने उसके वीडियो में बताया है बहुत से लोगों ने हमें WhatsApp पे contact करके treatment के लिए भी पूछा और जो लोग तयार हुए हम और हम पे जिनोंने भरोसा किया हमने उनका treatment स्टार्ट किया और उन्लाइन उनके अड्रस पर दवाईयां भी भेजी और मैं खुशी के साथ कहना चाहता हूं कि जिन लोगों ने अपना treatment पूरा करा आया है वो आज सभी ठीक हो चुके हैं उनके सूर्जरी की तो बहुंत से वी अनष्ट मीज़ें दोसकीலिली को हम पर दोसकी में पहले 5 उने लोगों को मीज़े ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं। को ट्रीटमेंट की कोस्ट पर 50% डिसकाउंट देने वाला हूं इस वीडियो में बीच में कहीं पर मैं कोड बताऊंगा आपको क्या करना आप उस कोड को कोमेंट बॉक्स में टाइप करके यह लिखना है कि आप मीकोसिल का ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो उन सभी लोगों को हम पूरे ट्रीटमेंट पर 50% का डिसकाउंट करेंगे तो अन तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहें पर उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पहली बार मेरा कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और नीचे जो बैल आइकन है उसके प्रेस्ट करें जिससे की आगे आने वाले वी जो इंपोर्टेंट वीडियो जो जरूरी मेडिकल इंफॉर्मेशन्स है वो आप तक सबसे पहले पहुंचें दोस्तों जैसा कि मैंने बताया था कि आज हम उन पेशेंट के बारे में बात करेंगे जिन्होंने हमसे मीकोसिल की मेडिसिन ओनलाइन मंगवा के अपना ट्रीटमेंट कराया और अब वो पूरी तरह से ठीक हैं तो सबसे पहले मैं पूने की एक 6 साल की छोटी सी प्यारी सी बच्ची है उसके केस को डिसकस करना चाहता हूं यह बच्ची 6 महीने से मीकोसिल से परिशान थी उनकी मदर ने बहुत से ऐलोपेथिक डॉक्टर को कंसल्ट किया और सभी ने उन्हें ओप्रेशन के लिए एडवाइस किया हमारे मीकोसिल के वीडियो को देखकर उन्होंने ह बच्ची की मदर अब भुघ कुस है और वन्होंने हमे एक थैंक्यू नोट भी लिखके दिया है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं और उस नशी बच्ची ने चोट सा थैंकिः वीडियो भी हमार लिए बनाया यह जो आप इस वीडियो में देख सकते हैं और यह बहुत प दोस्तों उसके बाद ये केस भी एक छोटी सी बच्ची जो की नफसारी गुजरात से है इसके जीब के नीचे काफी बड़ा रेनुला हो गया था जिसकी वैसे हमेसा डिसकंफर्ट फील करती थी मूह पूरी तरह से बंद नहीं हो पाता था हमेसा इसको लगता था कि जीब के इसके कुछ अठक गया है तो इस बच्ची के फादर ने भी हमसे ओनलाइन मेडिसिन मंगवा के इस बच्ची का ट्रीटमेंट कराया और एक महीने के अंदर इसका रेनुला पूरी तरह से ठीक हो चुका है जबकि इस बच्चे को भी वहां के डॉक्टर्स ने ओप्रेशन के लिए बोल दिया था और अब बच्ची होमेपेथिक मेडिसिन के बाद पूरी तरह से ठीक है आप फोटो में बिफोर और आफ्टर में देख सकते हैं दोस्तों अगला केस दीमापुर नागालेंड से है इनको लोवर लिप पे दो महीने से मुक्योशिल की प्रॉब्लम थी यह कहीं से होमेपेथिक मेडिसिन ले भी रहे थे पर इन्हें कोई फरक नहीं पड़ रहा था तो इस वैसे जब यह हम से कॉंटेक्ट में आए तो हम बहुत कंफ्यूज थे कि होमेपेथिक टीटमेंट स्टार्ट करें या ना करें पर हिम्मत करके इन्होंने हमसे ओनलाइन कर सकती है और उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट केस मोरेना मध्य प्रदेश से है इनको भी लोवर लिप में मीकोसिल हुआ था डॉक्टर ने इन्हें भी सर्जरी के बारे में बोल दिया था कि आपको सर्जरी कराने पड़ेगी पर इन्होंने हमसे टीटमेंट कराया और लग कि दिल्ली की रहने वाली हैं तो इन्होंने हमसे पसनली कॉंटेक्ट करना ज्यादा अच्छा समझा और यह हमारे क्लीनिक पर आके इन्होंने ट्रीटमेंट स्टार्ट किया पर उसके बाद हमने इनको कुरियर के तुरूवी मेडिसिन में भेशते रहे और 5-6 हफतों में इ जो कोड है वह है मीको सील 50% आप अगर patrick में चातें मिकोे का तो कमेंट बॉक्स में मीकोंसीत के बताहिए कि आपको adore चाहिए तो जो बी पहले पांच लोग होंगे उन्हें हम पूरे प्रेटमेंट पर 5 % का इसिकाउट देंगे और जब तक उनका mucosil ठीक नहीं हो जाता उनकी दवाईयों पर 50% का उन्हें डिसकाउंट मिलता रहेगा तो अगर आप treatment के चुक हैं तो इस code को comment box में लिखके अपना treatment स्टार्ट करा सकते हैं उसके बाद दोस्तो जो अगला case है ये साउदी अरेबिया से है वहां के एक शेक साब थे उनके 17 साल के बेटे को जीब के नीचे रैनुला हो गया था और जो dentist से उन्होंने दिखाया तो dentist ने उसको rupture करके उसके अंदर का सारा fluid बाहर निकाल दिया था पर surprisingly एक हफते बाद ही वो दुबारा से उतनी बड़ी swelling फिर से हो गई और फिर dentist के पास गये तो उन्होंने का कि इसको फिर से rupture कर देते हैं पर दोस्तों घबरागे कि ऐसे कितनी बार rupture करेंगे क्योंकि dentist यह नहीं उन्हें confirmation दे पा रहे थे कि दुबारा नहीं होगा तो दोस्तों मीकोसिल पेमार एक ब्लॉग भी है तो उस ब्लॉग को पढ़ने के बाद उन्होंने हमसे contact किया और हमने यहाँ से साउधि अरेबिया में तीन महीने कीखटी दवाई बेजी क्योंकि वह दूर था बार बड़ दवाईयां बेजना असान नहीं था और वह बहंगा भी था तो हमने duty नहीं की इश्टी दवा बेजी पर झैसा उन्होंने हमें से इस cela बताएक एक विशवास करके treatment लिया और उनका बेटा पूरी तरह से ठीक है, तो और भी ऐसे बहुत से case हैं, जो पूरी तरह से ठीक हो चुके हैं, या उनका भी treatment चल रहा है और वो पहले से better है, क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, तो इसलिए हमने कुछी cases यहाँ पे आपको show कि है तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद यह है कि जिससे आम लोगों को यह पता चल सके कि मीकोसील या कोई भी इस तरह की प्रोब्लम या रहनुला या जिन्हें ऐलोपैथिक डॉक्टर सजरी के लिए रिक्मेंट कर देते हैं उन्हें हम होमेपैथिक दवाईयों इसे एजली ठीक कर सकते हैं और उनके दुबारा होने के चांसिस भी कम हो जाते हैं या खतम हो जाते हैं तो दोस्तों अगर आप भी ऐसी किसी क्रोनिक प्रोब्लम से परेशान है जो एलोपैथि से या ठीक नहीं हो पारी है जो बार बार रिपीट होती है तो एक बार जरूर मोका दें यह मेडिसिन एक तो जड़ से भीमारी को ठीक करती है और दूसरा इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है कुछ केसी में थोड़ा टाइम ज्यादा लग सकता है पर अगर प्रोब्लम हमेशा के लिए ठीक हो रही है तो वो टाइम मेरे हिसाब से कुछ भ आमा सकें आप हमें फेस्बूक इंस्ट्राइम लिंक्टिंग या ट्यूटर पर भी फॉलो कर सकते हैं उसे फॉलो करने से आपको यह फायदा होगा कि जो भी हम इन्फोर्मेशन देते हैं या कोई छोटी मोटी मेडिकल इन्फोर्मेशन रहती है तो आपको टाइम टूटा दायवा दन्यवाद